प्रियाग राज में चर्चित बस्पा विदायक राजूपाल हत्याकांड के मुख्य गवा उमेश पाल की हत्या के बाद से ही यूपी पुलिस का एक्शन जारी है एक हफते के भीतर पुलिस ने दो आरोपियों को एंकाउंटर में धीर कर दिया उस्मान के एंकाउंटर के बाद उनकी पत्नी ने पुलिस पर फरजी एंकाउंटर करने के आरोप लगाए उस्मान की पत्नी शिवानी का कहना है कि मेरे पती ने किसी की हत्या नहीं की 24 फरवरी को भी पूरे दिन घर पर थे और एंकाउंटर की रात में भी घर पर उनके साथ राद भर रहे उन्होंने किसी की हत्या नहीं की वो घूरपुर में गाड़ी चला कर परिवार का खर्चा वहन करते थे रात भर घर पर थे जान बूच कर एंकाउंटर किया गया है ये सारे आरोब जो हैं वो उस्मान उर्फ विजय चौधरी की पत्नी ने लगाए है उस्मान की पत्नी का ये भी बयान है कि वो उस्मान थे ही नहीं नाम था विजय चौधरी बाराल फिर से सवाल उठने लगा है कि क्या फेक एंकाउंटर हुआ है यूपी पुलिस पर जो यूपी पुलिस की कारेवाई है उस पर कई लोग सवाल खड़े करते आपको दिखाई दे रहा है दरसल जब से उत्तर प्रदेश में यूगी सरकार बनी है तब ही से अपराधियों की शामत आ गई है तेजी से एंकाउंटर करने का सिलसला अनवरज जारी है इस पर यूगी सरकार का कहना है कि सूबे की कानून विवस्था को दुरुस्त रखने के लिए ऐसा किया जा रहा है जबकि विपक्ष का रोप है कि कानून विवस्था सुधारने के नाम पर पुलिस फर्जी एंकाउंटर कर रही है उमेश पाल हत्याकान के बाद हुए एंकाउंटर के बाद विपक्ष ने एक बार फिर से सवाल खड़े किये है सपागे राश्टिये प्रमुक महासचिव रामगोपाल यादो ने कहा कि यूपी में पुलिस फर्जी एंकाउंटर कर रही है असली दोशियों को छुपा रही है उन्होंने कहा कि अतीक एहमत के पढ़ाई कर रहे है बेटे को भी पुलिस नहीं बखशेगी उसका भी फर्जी एंकाउंटर कर देगी बसपा सुप्रीमू मायावती ने यूपी के पुलिसिया कारिवाई पर सवाल पूछे है मायावती ने कहा क्या सरकार अपनी विफलताओं पर परदा डालने के लिए दूसरा विकास दोवेकांट करेगी लेकिन एक बार फिर से सबसे बड़ा सवाल है कि क्या वाकई यूपी में कानून विवस्था सुदारने के नाम पर फर्जी एंकाउंटर हो रहे हैं क्योंकि मानवादिकार आयोग की रिपोर्ट तो कुछ इसी तरफ इशारा करती है फर्जी एंकाउंटर के मामले में पिछले साल राश्ट्री मानवादिकार आयोग की एक रिपोर्ट आई थी जिसमें कहा गया कि फर्जी एंकाउंटर की शिकायतों के मामलों में उत्तरप्रदेश पुलिस देश में सबसे आगे है मानवादिकार आयोग ने तो पूरे 18 साल का डेटा जारी कर दिया एक RTI के जवाब में आयोग ने बताया कि भारत में 2000 से 2018 के बीच 18 साल में 1804 फेक एंकाउंटर हुए है अकेले UP में 811 फेक एंकाउंटर याने 45 ही सदी केस दर्ज किये गए कई फेक एंकाउंटर केस में पुलिस कर्मी दोशी भी करार दिये गए है फेक एंकाउंटर पर कई बार सवाल उते हैं सरकार को नूटिस भी जारी किया जाता है लेकिन इस पर रूट नहीं लगती केंद्र का डेटा भी इस बात की गवाई है फरवरी 2022 में केंद्रिय ग्री मंत्राले ने फेक एंकाउंटर का डेटा संसत को बताया था ग्रे राज्यमंद्री नित्यानंद राय के मताबिक 2017 से लेकर 2022 तक भारत में 655 फेक एंकाउंटर हुए राय ने बताया था कि सबसे अधिक फेक एंकाउंटर 36 गण में किये गए यहाँ पर 199 लोगों को फेक एंकाउंटर में मार गिराया गया यूपी में 117 और असम में 50 लोग फेक एंकाउंटर में मारे गए थे यह कुछ आकणे हैं जो इस ओर इशारा करते हैं कि फेक एंकाउंटर जो होते हैं इससे इंकार नहीं किया जा सकता है अब उसमान या विजे चौधरी जो भी कहले हैं उसकी पतनी का ये भी दावा है कि जब विजे चौधरी घर से बाहर निकला था तो उसे बाइक पर पुलिस लेकर गई थी उसके पास कोई हत्यार नहीं था जबकि पुलिस की कहानी को समझा जाये तो पुलिस के मताबिक विजे चौधरी ने पुलिस पर फाइरिंग की उसको घेरा गया था उसको सरेंडर करने के लिए कहा गया जब वो नहीं माना तो फिर उसको जखमी करने की नियत से गोली मारी गई उसका एंकाउंटर किया गया उसके बाद उसे अस्पताल ले जाया गया जहां पर उसे मुरत भुशित कर दिया गया दो कहानिया है अब इसमें एक और महत्तून बात है जो है सोच की बात अपराधियों का एंकाउंटर होना विकास दुबे के समय पर आपको याद होगा गाड़ी पलट गई थी गाड़ी पलटने के बाद विकास दुबे का एंकाउंटर कर दिया गया था एंकाउंटर तब हुआ जब विकास दुबे महाकाल मंदिर में दिखाई दिया था लेकिन थोड़ा सा गैप होता है और उसके कुछ ही देर बाद विकास दुबे का एंकाउंटर हो जाता है विकास दुबे के एंकाउंटर के समय पर ये कहा गया कि उसने भागने की कोशिश की थी गाड़ी पलट गई थी जिसके बाद वो भाग रहा था और उसे भागने से रूपने के लिए पुलिस ने बोली मार दी बाराल एंकाउंटर सचे हैं फेक हैं यह तो जाच का विशे हैं इस पर कोई रिपोर्ट आएगी लेकिन मानवादिकार आयोग के रिपोर्ट के मताबिक या एक आर्टी आई के जरिये जो दावा किया गया या कई बार ऐसे आकड़े रखे गए हैं उसमें कई पुलिस कर्मिय पर कारिवाई भी हुई है उत्तरप्रदेश पुलिस पर लगातार सवाल खड़े हुए हैं लेकिन अपराद मुक्त प्रदेश की छवी को बनाने के लिए या इसको और मजबूत करने के लिए योगी आदितिनाद के पुलिस पूरी तरह से एक्शन में दिखाई दे रही है कई अपरादियों में एंकाउंटर का डर बैठा है अब ये एंकाउंटर कितने सही हैं कितने गलत हैं इस पर आप भी अपनी राय रखें क्या आपको लगता है कि एंकाउंटर होने से इन अपरादियों के मन में डर बैठता है और क्या फेक एंकाउंटर होने की वज़ह से क नहीं परिवार खपन भी हो जाते हैं इस पर आपकी राय क्या है वो आप जरूर रखें